नमस्कार दोस्तों, आप सभी का टेस्टबुक सुपर कोचिंग प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। मेरा नाम है प्रद्युमन त्रिपाठी और आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं अभी हालिया चल रहे हमस इजराइल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। ये जो वॉर चल रहा है, पैलेस्टीन इजराइल वॉर बोलिए, गाजा वॉर बोलिए, कुछ भी बोल सकते हैं, बहुत सारे अलग अलग नाम दिए जा रहे हैं। और स्पेशली जो है क्राइसिस क्या है कि हमस ने इसराइल पे अटैक किया और इसराइल ने पलटवार में हमस पर अटैक किया और ये लड़ाई जो है लगातार चलते जा रही है, ठीक है। और ये कॉन्फ्लिक्ट कोई ताजा कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, पुराना कॉन्फ्लिक्ट है, काफी लंबे वक्त से चलने वाला कॉन्फ्लिक्ट है और ये बीच बीच में कभी भी उभर के आ जाता है। Okay, and it is very important from the geopolitical perspective as well as international relation perspective. Okay, so अंतरराष्ट्रीय संबंध से संबंधित है, जियोपॉलिटिकल का, का इशू है जो कि हमेशा ताजा खबर में रहता है और इससे संबंधित सवाल जो है अक्सर आपके एग्जाम में भी आते रहते हैं। Okay, so today we will be trying to understand कि ये कॉन्फ्लिक्ट क्यों हुआ और साथ साथ उसका इतिहास। ओके, because like news में आप लगातार देख रहे हैं कि बहुत सारे आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी कि अच्छा कॉन्फ्लिक्ट, फिर हमस ने क्या किया, इसराइल ने क्या किया, okay both of them are attacking each other. Okay, तो भाई कोई मिसाइल चला रहा, कोई कुछ चला रहा है, ये सब चल रहा है। बट उससे ज्यादा जरूरी यह है कि इसके पीछे का कारण जानना कि आखिर ये पूरी जो लड़ाई है जो कई सालों से चल रही है, ओके, करीबन अगर हम सही रूप से देखा जाए तो कम से कम सत्तर अस्सी साल पुरानी लड़ाई है ये तो, और उससे भी ज्यादा पुरानी लड़ाई बोल सकते हैं। तो ये आखिर स्टार्ट क्यों हुई, ये जो इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट है इसकी असली जड़ क्या है, ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, because यही जो है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आपको क्लियरिटी देगा, तभी आप एग्जाम में क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक है। चलिए, सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि टेस्टबुक सुपर कोचिंग के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियोस क्लासेस मिस ना हो। मेरी जो लाइव क्लासेस होती हैं पॉलिटिकल साइंस की, उसकी टाइमिंग्स यहाँ लिखे हुए हैं। So 5 PM Monday to Friday YouTube पे लाइव क्लास होती है, then 6:30 PM Monday to Friday Testbook app पर क्लास होती है। Okay, now along with that do join the Testbook Telegram group. Okay, ये टेलीग्राम ग्रुप है आपका जहां पे रेगुलरली आपको क्लासेस के, because आपके एग्जाम आ रहा है नजदीक, तो सारी प्रकार की इंफॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, exam related updates, classes, session, everything. Okay, so सारे लिंक जो है यहाँ मिलते रहेंगी, क्लासेस जितनी भी हो रही है, साथ साथ पोल है, क्विजेस है, नोट्स है, ये सब जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलते रहेंगे, तो प्लीज इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। नाउ चलिए, तो जरा बात करते हैं कि आ, ये कॉन्फ्लिक्ट क्या हुआ, कैसे हुआ, कहां से शुरू हुआ। उससे पहले एक छोटी सी और इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए कि एक कंप्लीट रिवीजन सीरीज चल रही है आपकी पॉलिटिकल थॉट की 9 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक, ठीक है। सो ये मंडे से मैंने सीरीज स्टार्ट की थी जहां पे हम पॉलिटिकल थॉट यूनिट नंबर 2 का कंप्लीट रिवीजन कर रहे हैं with the help of question, important questions के थ्रू। सो आप लोग रेगुलरली ध्यान रखिए कि हर क्लास में 5 बजे जो क्लास होती है उसमें ज्वाइन जरूर करिएगा, ठीक है। 13 तारीख तक ये सीरीज आपकी चलती रहेगी और उसके बाद फिर संडे को हम करेंगे मैराथन टेस्ट। ओके, चलिए नाउ अब बात कहां से शुरू हुई कि हमस ने स्टार्ट किया एक operation Al Aqsa flood. Okay, Al Aqsa flood, ठीक है, एक ऑपरेशन स्टार्ट किया किसने, हमस ने। हमस क्या है, एक बोल सकते हैं आप टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है, जो कि पैलेस्टीन पैलेस्टीन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, आर्म्ड पैलेस्टीन ग्रुप है भाई। वैसे तो एक तरीके से इन्होंने गवर्नमेंट पे भी कंट्रोल कर रखा है, but rightly saying we can say they are terrorist organization, but again it is an interpretation of different countries, okay. सबका अपना अपना मानना है, कुछ देश इनको आतंकवादी मानते हैं, कुछ नहीं मानते हैं, वो भी अपने अपने नेशनल इंटरेस्ट के बेस पर, ठीक है। सो, हाँ, ऑफिशियली कोई गवर्नमेंट नहीं है, सीधी बात है, but yes they have taken the control of the Gaza area, okay. Gaza area को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। गाजा पट्टी जो है, ये आपको जो गाजा पट्टी दिख रही है, इस एरिया का जुरिडिक्शन जो है, ठीक है, इस एरिया को कंट्रोल करना, पावर जो कंट्रोल है वो किसके हाथ में, हमास के हाथ में, ठीक है। सो इन अ वे आप सब स्टेट एक्टर बोल सकते हैं इसको कि कुछ स्तर पे राज्य शक्तियां भी इनके पास है, परंतु टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करते हैं। So now what they have done, जैसे कि आपको एरोज दिख रहे हैं, they have infiltrated, okay. So उन्होंने पहली बात तो अचानक से झटके से, कुछ ऐसा हुआ नहीं था, कुछ बात ही नहीं थी, अचानक से एकदम से, मतलब कॉन्फ्लिक्ट तो पुराना है परंतु अभी अचानक से कोई कॉन्फ्लिक्ट का स्टार्ट होने का कोई कारण नहीं था, अचानक से गाजा ने कुछ इंटरनल प्लान बनाया, गाजा में जो हमास ग्रुप है उन्होंने प्लान बनाया और जो इजराइल है उसके एरिया में घुसना स्टार्ट कर दिया, इन्फिल्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया, ठीक है। सो ये ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड जो है वो हमास की तरफ से स्टार्ट किया गया इजराइल में के अगेंस्ट, और ये एंट्री ऐसा। अब उसके बाद जब सीधी बात है आप इजराइल में घुसोगे तो इजराइल पलट के जवाब देगा, तो वही हुआ क्या कि इजराइल ने स्टार्ट किया वहां पे operation iron sword, okay. So पलट बार में इजराइल ने खूब दबा के जो है आपकी मिसाइलें दागना स्टार्ट कर दी गाजा पट्टी की तरफ, ठीक है। अब उसमें सिविलियन पॉपुलेशन भी मारे जा रहे हैं, ठीक है, जिन्होंने ये अटैक किया हमास ने वो तो करी मरी रहे हैं, बट साथ साथ civilian population. So because war is never like let's say what we can say beneficial for anyone as we all know, okay. तो युद्ध कभी भी किसी के लिए फायदेमंद नहीं होता, ठीक है, सबका नुकसान ही होता है, okay. War is always basically, जैसे अल्फ्रेड जिमर का कहना है कि वॉर जो है, जो इल्यूजन, ग्रेट इल्यूजन का कॉन्सेप्ट दिया आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, अल्फ्रेड जिमर बोलते हैं कि war is a great illusion, उसमें कोई जीतता नहीं, सब हारते हैं। आपको लगता है कि आप जीत रहे हो बट सब हारते हैं, युद्ध में सबकी हार ही होती है और वही हो रहा है, ठीक है। दोनों तरफ से काउंटर ऑफेंसिव है, ठीक है। अब जब हमास ने अटैक किया तो इजराइल को पलटवार में जवाब देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो बस ये युद्ध चल रहा है, ठीक है। तो अब इसके बारे में लगातार आपको अपडेट मिल रहे हैं कि किसने कितने गोले मारे, किसने कौन सी मिसाइल चलाई। Again that is not important for the examination, okay. वो आपके एग्जाम से संबंधित इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हाँ ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट हुआ, इसको हम 2023 का कॉन्फ्लिक्ट बोलेंगे, ठीक है। कल के दिन इसको हम आने वाले वक्त में जब इतिहास में पढ़ेंगे तो इसको हम इजराइल गाजा कॉन्फ्लिक्ट बोल सकते हैं, हमास इजराइल कॉन्फ्लिक्ट बोल सकते हैं 2023, या फिर गाजा वॉर बोल सकते हैं 2023, व्हाटएवर, ठीक है। नाउ अब इसके पीछे का इतिहास जानना बहुत जरूरी है, बिकॉज इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट जो है काफी पुराना कॉन्फ्लिक्ट है, ओके। अगर हम वर्ल्ड वॉर वन की बात करें तो वर्ल्ड वॉर वन में because previously this area, this Palestine area was part of Ottoman Empire, okay. आप सबने नाम सुना होगा, ओटोमन एम्पायर नाम की एक चीज थी, तो ओटोमन साम्राज्य था जो कि विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध में हार गया। प्रथम विश्व युद्ध में ओटोमन एम्पायर समाप्त हो गया और उसके बाद ब्रिटेन ने जो है कंट्रोल ले लिया जेरूसलम और ये पैलेस्टीन रीजन का, ठीक है, ब्रिटेन के हाथ में कंट्रोल आया। फिर उसके बाद ब्रिटेन ने क्या किया 1917 में, ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध के वक्त में ही ब्रिटेन ने एक पॉलिसी निकाली, उन्होंने एक डिक्लेरेशन किया, बेलफोर डिक्लेरेशन। ओके, डिक्लेरेशन का नाम याद रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो और इस डिक्लेरेशन में क्या कहा कि यहूदी लोगों के लिए राष्ट्रीय घर बनाएंगे फिलिस्तीन को, मतलब पैलेस्टीन को, मतलब वहां पे पहले पैलेस्टीन था, इजराइल नहीं था। ओके, वो जो जगह थी उसको पैलेस्टीन ही बोलते थे। आज जहां पे हम इजराइल देख रहे हैं, वेस्ट बैंक और गाजा के रूप में डिवाइड हो गया है। Initially it was actually Palestine only. Okay, Palestine था and it is a place for multiple religion. Okay, वो एक uh, बोल सकते हैं होली लैंड है पैलेस्टीन जो है, जहां पे होली लैंड था, बहुत सारे अलग अलग धर्मों की वहां पे जन्मभूमि थी, ज्यूइश पीपल के लिए भी था, क्रिश्चियन पीपल के लिए भी था, और स्पेशली जेरूसलम को अगर हम बात करें, Muslim, Jewish as well as Christian. Okay, तीन धर्म के धर्म स्थल के रूप में हम उसको बेसिकली जानते हैं, जेरूसलम, उसके आसपास जो पूरा आपका पैलेस्टीन था, तो पैलेस्टीन था। बट फिर ब्रिटेन ने डिसाइड किया कि हम इस पैलेस्टीन को कि मैं ही ज्यूइश लोगों को के लिए घर बनाएंगे, ज्यूइश लोगों को जगह देंगे वहां पे, ठीक है। अब ब्रिटेन ने डिसाइड कर लिया। अब इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे इमिग्रेशन स्टार्ट हुआ। उसके बाद फिर हिटलर को तो आप जानते हैं, हिटलर जब आया तो हिटलर ने जर्मनी से ज्यूइश लोगों को मार मार के भगाना स्टार्ट किया, ठीक है। तो बस मुश, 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 मुश्किल में ज्यूइश लोग कहाँ जाएंगे, जो उनको एक जगह दिखी कि ये हमारा घर है जहां पे हमारी पॉपुलेशन रहती है, तो भाग भाग के सब कहाँ पहुंच गए, इजराइल पहुंच गए, ठीक है। तो ज्यूइश यहाँ पे ब्रिटेन ने डिक्लेरेशन की, वहां से बात क्लियर हो गई थी कि जो पैलेस्टीन है वहां पे ज्यूइश लोगों के लिए टेरिटरी बनने वाली है, वो क्षेत्र जो है ज्यूइश लोग कंट्रोल करेंगे। फिर बाद में जब हिटलर ने जब अटैक किया ज्यूइश पे, तो ऑटोमेटिकली ज्यूइश पॉपुलेशन वहां पहुंच गई। तो सीधी बात है, द द वहां पे ज्यूइश पॉपुलेशन जो है बढ़ती गई किस एरिया में, आपके जो पैलेस्टीन वाला एरिया था। ओके, now moving forward, फिर इसके बाद क्या होता है, वर्ल्ड वॉर टू में, यहां पे नाइनटीन वर्ल्ड वॉर टू के बाद 1947 में United State proposed a partition plan that would divide Palestine into a separate Jewish and Arab state. तो यहां पे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, बिकॉज अब ये जब पॉपुलेशन अलग अलग धर्म के पॉपुलेशन पहुंच गई थी वहां पे, ठीक है, पैलेस्टीन लोग, अरब लोग ऑलरेडी रह रहे थे और जो अरबिक पीपल है वो ऑलरेडी वहां पे थे, पैलेस्टीनी पीपल, एंड जो ज्यूइश लोग है वो पहुंचते रहते, तो obviously there is going to be clash. Okay, तो क्लैश तो होगा ही होगा कि भाई हमारी जमीन की तुम्हारी जमीन, ठीक है, जमीन का झगड़ा शुरू हो गया। फिर उसके बाद जब ये झगड़ा बढ़ने लगा तो यूएन ने, यूनाइटेड नेशन ने बोला, प्लान बनाया कि ऐसा करते हैं कि इसी एरिया में हम डिवीजन कर देते हैं कि ये वाला क्षेत्र जो है ज्यूइश पॉपुलेशन के लिए होगा और इतना क्षेत्र जो है हम अरबिक पीपल को दे देंगे, अरबिक कंट्रीज के जो लोग हैं या फिर पैलेस्टीनी लोग हैं। बट वो प्लान जो है आ, उसको अरब लीडर्स ने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। इसराइल ने तो एक्सेप्ट किया उसको, परंतु अरब लीडर्स ने, ज्यूइश लीडर्स ने एक्सेप्ट किया। ज्यूइश के यहूदी जो नेता थे उन्होंने माना कि ठीक है हम बेसिकली यूनाइटेड नेशन की पॉलिसी को मानेंगे, परंतु जो अरबिक नेता है उन्होंने मना कर दिया कि नहीं हम नहीं मानने वाले, ठीक है। फिर उसके बाद 48 में, ठीक है, एक साल बाद इसराइल ने डिक्लेयर कर दिया अपनी इंडिपेंडेंस कि हम एक इंडिपेंडेंट कंट्री हैं, ठीक है, हम सिर्फ ज्यूइश कम्युनिटी नहीं है। पहले वो एक एज ए ज्यूइश कम्युनिटी वहां पे रह रहे थे उस जगह पे कि अच्छा हाँ ज्यूइश कम्युनिटी का एरिया है जहां पे ज्यूइश लोग रहते हैं, परंतु बाद में उन्होंने अपने आप को इसराइल डिक्लेयर कर दिया कि now we are a independent country.
अब जब जैसे डिक्लेयर किया तो आसपास, बिकॉज देखिए अगर हम उस जगह को देखेंगे तो वो चारों तरफ जहां इजराइल है उसके चारों तरफ अभी क्या है, वहां पे इस्लामिकल अरेबिक कंट्रीज हैं, ठीक है, इधर सीरिया, उधर जॉर्डन, इधर इजिप्ट। तो इस प्रकार से जो अरब के देश आपस में बौखला गए कि यार हमारे बीच में ये हमारा जो क्षेत्र है मिडिल ईस्ट का, इसमें कैसे बीच में एक ज्यूइश कंट्री बन गई, ठीक है। सो वही जिसको हम बोलते हैं क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, ओके, जिसको इस रिलीजियस एंड पावर क्लैश को ही समझाया किसने, अरबिक एंड जो ज्यूइश कम्युनिटी है इसके बीच में क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन स्टार्ट हो गया, जो कि सैमुअल पी हंटिंगटन ने कॉन्सेप्ट दिया, आप लोग अच्छे जानते हैं। The concept of clash of civilization was given by, so सभ्यताओं का जो जंग है, ठीक है, so उन्होंने बोला ना कि भाई इसकी जो जंग है तो वो जो पर्सपेक्टिव वो कहीं ना कहीं यहाँ पे देखने को मिलता है। ऑल्दो प्रिंसिपल बाद में आया था, ठीक है, हंटिंगटन का प्रिंसिपल बाद में आया क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का 1991 के बाद, बट कहीं ना कहीं वो जस्टिफाई करता है इस क्लैश को भी, ठीक है, और वो क्लैश अभी भी कंटिन्यू है बिकॉज तो उस, उस पर एप्लीकेबल हो सकता है। सो, यहाँ पे कहीं ना कहीं अरेबिक और ज्यूइश कम्युनिटी के बीच में लड़ाई चलते रही आ, कि जमीन की लड़ाई, तो अरेबिक पीपल चाहते थे कि वो जो पैलेस्टीन एरिया था जिसको ज्यूइश इजराइल बना दिया गया है उसे वापस अरेबिक पीपल का ही राज हो और वहां पे पैलेस्टीनी लोग ही रहे, ठीक है। नाउ अब इसको जरा आप देखें, जैसे कि मैंने बताया कि 1947 में यूनाइटेड नेशन का पार्टीशन प्लान आता है, ठीक है। अब ये ये पार्टीशन प्लान था, पार्टीशन प्लान में क्या था, ये जो आपको ब्लू एरिया दिख रहा है, ठीक है, ये ब्लू एरिया उन्होंने बोला कि इसको हम बनाएंगे जूइश स्टेट, ये होगा जूइश लोगों के लिए राज्य, ये जूइश लोग रहेंगे, ठीक है, ब्लू ब्लू जितना दिख रहा है। और ये जो आपको बेसिकली बेज कलर में दिख रहा है, ये गाजा स्ट्रिप वाला और ये पीछे वेस्ट बैंक वाला, ये जो ये वाला जो पार्ट है, ये this will be Arab state, इसको अरब स्टेट। तो इस प्रकार से डिवीजन कर दिया गया, ये डिवीजन सजेस्ट किया गया और ये बोला गया कि जेरूसलम जो है, जो पिंक दिख रहा है, it will be an international city. Jerusalem को इंटरनेशनल सिटी बनाएंगे, ना किसी के हाथ में, ना वो अरब स्टेट के पास आएगा ना इसराइल का, वो इंडिपेंडेंट रहेगा। बट कौन सुनने वाला था? ऐसा कहीं होता है कि आपके आपके राज्य के बीच की कोई जमीन ले आके बोलते हैं कि इंटरनेशनल टेरिटरी है, ठीक है, बट ठीक है, यूएन ने एक प्रोग्राम दिया था बट वो फेल हो गया। उसके बाद 48 में, जैसा कि मैंने बताया कि 48 में 1948 में Israel declare itself as a independent country, Israel ने अपने आप को डिक्लेयर किया। तो हुआ क्या, सबने अटैक कर दिया, यहाँ सीरिया से, यहाँ जॉर्डन से, सब तरफ से, इजिप्ट से, हर तरफ से अटैक हुआ, ठीक है। अटैक किस पे किया गया? जूइश पीपल के ऊपर, जूइश, ठीक है, जो इजराइल के ऊपर एक प्रकार से अटैक हुआ। अब जब अटैक हुआ तो पूरा ये, पर इजराइल भी बहुत ताकतवर था, तो इजराइल ने काउंटर बैक किया, ठीक है, इजराइल ने काउंटर बैक किया जुलाई में, ठीक है, और वापस सारा एरिया, तो मतलब जितना इजराइल को मिलना चाहिए था यूनाइटेड नेशन के प्लान के हिसाब से, उससे भी ज्यादा जो है, ठीक है, देखिए गाजा जो है ये यहां तक जा रहा था इजराइल, मतलब इसलिए यूनाइटेड नेशन के प्लान के हिसाब से, परंतु जब काउंटर अटैक किया तो अब इजराइल ने बोला जब लड़ना ही है मुझे जमीन के लिए तो मैं तो अच्छे से लड़ूंगा, ठीक है, और फिर लड़ा ऐसा कि सारी मैक्सिमम, अब वेस्ट बैंक जो इतना बड़ा पार्ट था वो सब सुकुड़ के इतना सा रह गया, गाजा स्ट्रिप इतनी सी, और बाकी सारा हो गया इजराइल, जिसको हम इजराइल के रूप में जानते हैं। सो अब उसके बाद जो है लगातार, अच्छा फिर इसके बाद भी कुछ चेंजेस हुए, तो ये था, इसको बोलते हैं first Arab Israel war, okay, जहां पे इसराइल ने अपना जो एरिया है वापस रिक्लेम कर लिया। एक महीने पहले जो है अरेबिक कंट्रीज ने उस पर अटैक किया और एरिया को कैप्चर किया, परंतु इसराइल ने काउंटर बैक कर दिया, ठीक है, और अपना एरिया कैप्चर कर लिया। नाउ इसके बाद फिर सिक्स डेज वॉर होता है, ठीक है। अच्छा, इसमें भी ये जो वेस्ट बैंक वाला पार्ट है, ठीक है, ये बेसिकली जो है आ, किसके पास चला गया था, ये जॉर्डन के पास चला गया था, ठीक है। ये वॉर हुई तो जॉर्डन के पास इस वॉर में फोर्टी, नाइनटीन फोर्टी एट की वॉर में जॉर्डन के पास ये था, ठीक है। इसके बाद फिर सिक्स डेज वॉर होती है, इसमें वापस इस वेस्ट बैंक को, वेस्टर्न जेरूसलम को रिगेन कर लिया इसराइल ने। इसराइल ने वापस, और इसराइल ने यह भी डिक्लेयर कर दिया कि ये हमारी कैपिटल होगी, जेरूसलम को अपनी कैपिटल डिक्लेयर कर दिया, बट यूनाइटेड नेशन ने मना किया कि नहीं अभी इसको कैपिटल वगैरह नहीं बनाया जाएगा, बट ठीक है चलता रहता है, ओके। सो इस तरीके से मतलब in in a way we can say Israel shows strength and recaptured the area that was basically been captured by it, okay. So जो क्षेत्र उससे चले गए थे उसको उन्होंने वापस गेन कर लिया इस वॉर के टाइम पे, ठीक है। फर्स्ट अरब इसराइल वॉर में एक प्रकार से इसराइल की विक्ट्री हुई और इसराइल ने अपने एरियाज को रिक्लेम कर लिया। नाउ अब ये तो हो गया, ठीक है, अब इसके बाद एरियाज कंट्रोल रहे, पर फिर बाद में कुछ वक्त के बाद कहीं ना कहीं पीस की आवश्यकता भी, बिकॉज बहुत लंबे टाइम तक आप वॉर नहीं चला सकते, कॉन्फ्लिक्ट के टेंशन जोन में नहीं रह सकते। सो पीस अकॉर्ड होती है। पीस अकॉर्ड क्या, ओस्लो अकॉर्ड, ओके, नाम याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकती है कि ओस्लो अकॉर्ड क्या है या फिर किसके बीच में हुई है, या फिर it is related to what. So in this Oslo accord 1990s में जो हुई, इसमें कहा गया कि नाउ इसराइल इंटेंशनली सेड कि now we are ready to leave West Bank and Gaza as a autonomous area, ठीक है। इसराइल ने बोल दिया कि ठीक है भाई, ये जो गाजा है, ठीक है, ये जो गाजा पट्टी है और ये जो वेस्ट बैंक है, ठीक है, इसको हम छोड़ देंगे, कोई बात नहीं, वहां पे मतलब वैसे वो इसराइल के अंदर माने जाएंगे, बट ठीक है, वहां पे अपना एक पैलेस्टीन अथॉरिटी उन्होंने बनवा दी, ठीक है, वहां पे आप अपना इलेक्शन करवा लीजिए, ठीक है। इंटरनेशनल बॉर्डर इसराइल चलाएगा, ठीक है, जैसे अब ये इंटरनेशनल बॉर्डर है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, इंटरनेशनल बॉर्डर है, वाटर बाउंड्री है, सो वो इसराइल की गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी, बट हाँ इंटरनली वहां पे पैलेस्टीनियन पीपल रह रहे हैं, अरब अरेबिक पीपल रह रहे हैं, तो इसलिए इसराइल ने अपनी तरफ से बोला कि ठीक है शांति करते हैं और यहां पे आपको अपनी गवर्नमेंट बना लीजिए, जिसको उन्होंने बोला गया पैलेस्टीन अथॉरिटी पीए। ये तो नाइनटीन नाइंटीज़ में एग्रीमेंट हो गया कि ठीक है शांति करते हैं, बट 2000 और 2005 के बीच में ये थोड़ा शांति जो व्यवस्था चल रही थी वो थोड़ा सा स्टॉल हुआ। कुछ कुछ जो बेसिकली जो हो सकते हैं ना एलिमेंट्स ऐसे थे जो कि शांति नहीं चाहते, जैसे कि हमस, ठीक है, जो चाहते कि नहीं हमको तो पूरा का पूरा इसराइल चाहिए, वो पूरा पैलेस्टीन ही बनना चाहिए, ठीक है। तो जितना मिल रहा था उससे लोग खुश नहीं थे, उनकी इच्छा थी नहीं हमको तो पूरा बाकी रिक्लेम करना है और वापस जैसा पुराना पैलेस्टीन था वो बनाना है, ठीक है। तो फिर वापस लड़ाई स्टार्ट हुई, हमस ने फिर सुसाइड बॉम्बिंग वगैरह करना स्टार्ट करवा दी, ठीक है, तो बहुत सुसाइड बॉम्बिंग हुई। फिर उसके बाद 2006 में क्या होता है कि हमस ने वहां का पैलेस्टीन लेजिस्लेटिव इलेक्शन जीता, ठीक है, पैलेस्टीन, बिकॉज यहाँ पे पैलेस्टीन अथॉरिटी बना दी गई थी कि ठीक है चलिए भाई शांति करते हैं और वहां पे सरकार अलग बना देते हैं, तो सरकार अलग बना दी, उस पर हक आ गया किसका, हमस ने चुनाव जीत लिया, ठीक है। बट और यहाँ पे जो फतह जो है डोमिनेट करता है पीए को, ठीक है, तो गाजा वाले एरिया को फाइनली हमस ने फोर्सबली गाजा स्ट्रिप को भी अपने कंट्रोल में लिया, ठीक है। तो गाजा स्ट्रिप आ गई हमस के डायरेक्ट कंट्रोल में 2007 में, और तब से तब से 2007 से गाजा स्ट्रिप जो है, गाजा पट्टी जो है, उस पर हमास का अधिकार चलता है और यहाँ पे वेस्ट बैंक में फतह का चलता है, ठीक है, फतह एक ग्रुप है, ठीक है। सो अब उसके बाद ये कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते हैं बीच बीच में। अभी 2021 में भी आपको याद होगा, 2021 में भी बेसिकली अल-अक्सा जो मॉस्क है और जेरूसलम को लेके कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा था और वहां पे फिर से लड़ाई हुई थी, हमास ने वहीं से गाजा स्ट्रिप से अटैक आया था। सो ये लड़ाई चलते रहती है और अभी अचानक से ये लड़ाई, जैसे अभी का जो करंट है, जो करंट एक्सकेलेशन है वो कैसे हुआ कि सैटरडे 7 अक्टूबर को, अभी बिल्कुल ताजा खबर है, 7 अक्टूबर की बात है, जहां पे हमास ने अचानक से एयर स्ट्राइक की और साथ साथ इन्फिल्ट्रेशन किया, सरप्राइज अटैक किया और उसके बदले में फिर इसराइल ने अटैक करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो ये है अभी का लेटेस्ट। बाकी इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, आपको ओस्लो अकॉर्ड का नाम याद रखना पड़ेगा या फिर यूनाइटेड नेशन ने जो पार्टीशन प्लान दिया, ये सब चीजें जो है, फर्स्ट अरब वॉर क्या है या फिर सिक्स डेज वॉर क्या है। So these kind of things can be asked in the examination, okay. ये सब चीजें जो है कभी भी एग्जाम में आ सकती है, बिकॉज ये जो मुद्दा है ना हमेशा गर्म रहता है। जरूरी नहीं कि अभी करंट अफेयर में आया तो एग्जाम में नहीं आ सकता, हो सकता है कि बिकॉज पुराने हिसाब से भी वो पूछ सकते हैं, because this is the international conflict, okay. Israel Palestine conflict is a international conflict, okay, वो अंतरराष्ट्रीय मुद्दा है और इसलिए वो कभी भी एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक होमवर्क क्वेश्चन आप सभी को देके जा रहा हूं, काफी लंबा वीडियो हो गया, बट आई होप कि जो भी चीजें हमने पढ़ी है इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट के बारे में वो आपको क्लियर, थोड़ी सी पिक्चर क्लियर होगी, बिकॉज नहीं तो अभी तक लगता था कि अच्छा ठीक है ये मार रहे हैं, ये लड़ रहे हैं, ठीक है, क्यों लड़ रहे हैं, कारण क्या है, जमीन का कारण है, टेरिटरी का कारण है, रिलीजियस कल्चरल रीजन है, ओके। तो बस इसके पीछे के मैंने रीजंस आपको बता दिया, उसके पीछे का ट्रेजेक्टरी टाइमलाइन भी बता दिया। एंड uh, एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत आसान है, आपको सभी को आंसर जो है कमेंट बॉक्स में दे रहा है वीडियो को देखने के बाद कि ये जो इसराइल पैलेस्टीन जो सॉरी लाइक पार्टीशन प्लान था, ठीक है, अरब स्टेट और ज्यूइश स्टेट का, वो यूनाइटेड नेशन ने कब प्रपोज किया, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने के द्वारा वो कब प्रपोज किया गया, उसका ईयर आपको मेंशन करना है, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा जरूर, ठीक है। चलिए दोस्तों, सो आई होप कि ये जो हमास इजराइल कॉन्फ्लिक्ट या फिर इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट के बारे में लगातार आप सुन रहे थे, जो जानकारी मैंने दी है वो अच्छी लगी होगी आपको, क्लियर समझ में आया होगा, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई होगी। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कैसा लगा और होमवर्क क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। बाय बाय एंड लाइक कीजिएगा सेशन को, दोस्तों को शेयर भी कीजिएगा and keep watching the Testbook super coaching platform. Okay, bye bye guys, take care, thank you so much.